दुर्बर के नोगाओं में किसानों की समस्यों के लेकर कॉंग्रेस पार्टी ने प्रदर्शन करते हुए तैसिल कारले के घेराब किया है। कि जिस तरह की परिवर्तन की लहर है मध्य प्रदेश में चल रही है। उससे कॉंग्रेस की 170 सीटी आएंगी और कमलना सरकार बनाएंगे। प्रदर्शन से साफ दिख रहा है कहीना कहीं नीरस इक्षिज जी लगातार पात्सा जंता के बीच रहे उनकी लोगता जंता के बीच है। अगर मुझे पूरा विश्वास है कि आगे भी तुर्दर्शन से आशिरवात देगा। आप सब जानते हैं तरंग का जंड़ा सोपन चाहिए था कि भात्पा का जंड़ा सोपन थे। अपने केवल नेताओं ने अपनी चापलूसी कि हम पबलिक लेके आए बच्चों को दवस्दे कि प्रसाशन के दबाव में जंड़े पकड़ा दिये गए। पूरा लोकतंत यहत्या हो रही है इस देश की, लोकतंत से सरकार है कि रही जा रही है, लोकतंत कहीं मात्य नहीं समझा जा रहा है, यह बहुत सरकार है, यह जे केवल अपने आपने सत्ता हासिल करना चाहती है और देश को दूटना चाहती है।